A good movie to watch.
Hey friends, क्या हालचाल। Welcome back to a good movie to watch, जहां आपको मिलते हैं मूवीज, वेब सीरीज रिव्यूज और भी बहुत कुछ। Mirzapur Season 2 की रिलीज का इंतजार करते करते लगता है कयामत का दिन ही आ जाएगा। कुछ फैंस तो इसे गाली तक देने लगे हैं, बोले अब नहीं देखनी Mirzapur Season 2। लेकिन मैं आपको गारंटी के साथ बता रहा हूं, जिस दिन Mirzapur Season 2 रिलीज हो गई ना, उस दिन सबसे पहले देखने भागोगे। अरे भैया, इसमें अपने kaleen bhaiya हैं, भैया में भैया munna bhaiya हैं, दिमागदार शरद है, पूर्वांचल मिस्टर पूर्वांचल का सपना रखने वाले guddubhaiya हैं। इसको कैसे मिस कर पाओगे mirzapur 2 के फैंस। तो आज के इस वीडियो में हम दो चीज, दो बातें इंपॉर्टेंट करने वाले हैं। पहला, Mirzapur Season 2 की स्टोरी क्या हो सकती है। Mirzapur Season 2 की स्टोरी प्रेडिक्शन का ये मेरा दूसरा वीडियो है। दूसरी इस वीडियो की सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये रिलीज कब होने वाली है। तो सबसे पहले बात करते हैं Mirzapur Season 2 की स्टोरी के बारे में। सीजन 2 सीजन 1 से ज्यादा धमाकेदार, रोमांच से भरा हुआ होगा और इसमें कई सारे नए कैरेक्टर्स भी आएंगे। Mirzapur Season 2 की कहानी स्टार्ट होगी kaleen bhaiya के बढ़ते रुआब और रुतबे के साथ, लेकिन मिर्-, ये कैरेक्टर अंदर ही अंदर कमजोर होते जा रहा है, क्योंकि इसके लड़के ने इसको मरवाने की कोशिश कर चुका है कंपाउंडर के थ्रू, सबको पता है। इनके दो वफादार बबलू और guddu pandit वो इनसे दूर हो चुके हैं। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि इनकी पत्नी इनके हाथों से निकल चुकी है और बाबूजी उसके मजे लूट रहे हैं। ये दोनों ही बातें kaleen bhaiya को पता लगने वाली हैं। कैसे? सबसे पहली बात कि munna bhaiya ने kaleen bhaiya को मरवाने के लिए कंपाउंडर को भेजा था, यह बात दो कैरेक्टर्स के थ्रू सामने आ सकती है। पहला, बाबर। ये मकबूल का भतीजा बाबर जो है, ये guddu pandit के साथ था उस दिन जब वो उसे गोलियों के लिए, कंपाउंडर को गोलियों के लिए कॉल कर रहे थे। तो या तो बाबर मकबूल को बताएगा और मकबूल ये बात kaleen bhaiya के सामने लेकर आएंगे। दूसरा कैरेक्टर है बीना। बीना को भी ये बात पता है कि munna bhaiya ने kaleen bhaiya को मरवाने की साजिश रची थी। जब वो मुन-, munna bhaiya की शेविंग कर रही होती है तो वो बोलती है कि आप उस तरह अच्छा चलवाते हैं, लेकिन बीना तो ये बात सामने लाने से रही क्योंकि वो मुन्ना का इस्तेमाल अपने लिए करेगी। इधर guddu pandit घायल शेर की तरह जी रहे हैं। बबलू और स्वीटी की मौत का दुख, गोलियों से वो जो घायल हुए हैं वो, और साथ में नशे की लत, इन तीनों चीजों से वो जकड़े हुए हैं। स्टार्टिंग के एपिसोड में लगता है वो भागते और छिपते ही नजर आएंगे क्योंकि वो बेबस और कमजोर हैं और मुन्ना उनको अभी भी ढूंढ रहा है। लेकिन लाला उन्हें बबलू और स्वीटी की लाशें देगा ताकि वो उनका क्रियाक्रम कर सके। वहीं पर एंट्री होगी दारा के भाई की, जिसका रोल निभा रहे हैं दारा यानी कि लाला का होने वाला दामाद, जिसको लास्ट एपिसोड में munna bhaiya ने रिसेप्शन के दिन ही मार दिया था, वहीं पर वो एंट्री कर सकते हैं।
विजय वर्मा। विजय वर्मा।
आज गुड्डू भैया के साथ कोलैबोरेट करके मुन्ना से अपने भाई की मौत का बदला ले सकते हैं। दूसरी ओर रति शंकर शुक्ला का लड़का शरद, वो भी Mirzapur Season 2 में एक इंपॉर्टेंट रोल अदा करने वाला है। उसके बाप ने उसे पहले ही बोला था कि हमें किसी भी शर्त पर मिर्जापुर चाहिए शरद। तो मिर्जापुर को पाने के लिए और उसकी नजर में pankajtripathi यानी कि kaleen bhaiya ने उसके बाप को मरवाया है, तो वो मिर्जापुर के पीछे हाथ धोकर पड़ेगा और यहां पर उसको बैकअप देंगे जेपी यादव और जरीना बेगम। जरीना बेगम यहां पर munna bhaiya की मौत का मेन कारण बन सकती है। वो ही हो सकता है कि munna bhaiya की खबरें शरद को लाकर दे और बीच में गुड्डू को भी वो उनकी। इधर गोलू गुप्ता जो कि कॉलेज की प्रेसिडेंट तो बनी गई हैं, साथ ही साथ हम इंट्रोडक्शन क्लिप में देख सकते हैं कि उनका लुक बॉयिश हो गया है और वो गोली चलाना भी सीख रही हैं। इन सब बातों से जाहिर होता है कि वो munna bhaiya के दबदबे को कॉलेज में कम कर देंगी। इन सब बातों से munna bhaiya एकदम फिर से झल्ला जाएंगे और वो एक कदम उठाएंगे, वो डिम्पी को फिर से किडनैप करेंगे और यहां पर आईपीएस मौर्य की टिप पर गुड्डू भैया और विजय राज पहुंचेंगे munna bhaiya के सामने। munna bhaiya और गुड्डू का फिर से आमना सामना होगा और munna bhaiya की रूह कांप जाएगी। इस तरीके के कई रोमांचक और मजेदार एनकाउंटर हमें देखने को Mirzapur Season 2 में मिलेंगे। ऐसा मेरा अंदाजा है। एक मीटिंग में kaleen bhaiya और शरद का आमना सामना भी होगा। वहां पर kaleen bhaiya शरद को बड़े होने के नाते कुछ समझाएंगे, वो सीन भी देखने लायक रहेगा। Mirzapur Season 2 के एंड तक पहुंचते पहुंचते हम ये जानेंगे कि kaleen bhaiya और उनका वर्चस्व मिर्जापुर में अभी और टाइम तक जिंदा रहने वाला है। वहीं munna bhaiya guddu pandit और गोलू के हाथों बुरी मौत मारे जाएंगे, लेकिन शरद जेपी यादव की हेल्प के जरिए एक पार्टी ज्वाइन कर लेगा और मंत्री बन जाएगा, जो कि आगे चलकर kaleen bhaiya और उनकी दूसरी औलाद यानी कि munna bhaiya के छोटे भाई को सीजन 3 में जाकर दिक्कत पैदा करेगा। बाबूजी बीना के हाथों निपटा दिए जाएंगे और बीना का रोल सीजन 3 में कंटिन्यू रहेगा। मैं ये तो नहीं कहता कि ये कहानी सच में बिल्कुल वही होने वाली है, लेकिन ज्यादातर चांसेस है कि यही कहानी आप लोगों के सामने आए। दोस्तों अब बात करेंगे हम Mirzapur Season 2 की रिलीज डेट के बारे में। कोई कहता है गूगल पर चेक कर लो, डेट आ गई है वहां पर। कोई कहता है इंस्टाग्राम पर amazon prime video ने इसके हिंट दे दिए हैं कि वो डेट कब आने वाली है। लेकिन मैं सच बताऊं तो किसी को नहीं पता कि कब अभी Mirzapur Season 2 रिलीज होने वाली है। कोरोना वायरस की वजह से सब कुछ उल्टा पुल्टा हो गया है और वहीं amazon prime को एक बहाना भी मिल गया है। वैसे दोस्तों अगर मैं एक बात बताऊं तो Mirzapur Season 2 का पोस्ट प्रोडक्शन का काम रह, रह रहा था, बाकी था, और ये सब मुंबई में होता है और मुंबई में कोरोना वायरस की वजह से हालात सबसे ज्यादा खराब हैं।
लेकिन भारत सरकार जैसे जैसे धीरे धीरे लॉकडाउन खोल रही है तो हो सकता है कि mirzapur Season 2 का पोस्ट प्रोडक्शन का काम जल्दी से निमट जाए और जल्दी ही Mirzapur Season 2 हमारे सामने हो। एक और बात है जिससे वेब सीरीज की रिलीज डेट पीछे हटती जा रही है, वो ये है कि बॉलीवुड फिल्मों का डायरेक्ट ऑनलाइन डिजिटल प्लेटफॉर्म पर रिलीज होना। अभी महानायक अमिताभ बच्चन और आयुष्मान खुराना की फिल्म गुलाबो सिताबो जून के महीने में amazon prime video पर रिलीज होने वाली है। इससे जो वेब सीरीज की रिलीज डेट्स हैं उन पर भी इफेक्ट पड़ रहा है और वो पीछे की तरफ खिसक रही हैं। तो अगर उम्मीद की जाए तो सितंबर अक्टूबर के महीने तक हमें Mirzapur Season 2 दिख जानी चाहिए, क्योंकि अब लॉकडाउन भी धीरे धीरे हट रहा है और इन लोगों को काम करने का मौका मिल रहा है। तो दोस्तों आपके हिसाब से Mirzapur Season 2 की स्टोरी क्या होनी चाहिए, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। तो दोस्तों और कर भी कह सकते हैं, होप फॉर द बेस्ट. जल्दी हमारे सामने kaleen bhaiya, शरद, munna bhaiya, guddu pandit, बाबूजी, मकबूल, बीना, ये सब कैरेक्टर जल्दी से हमारे सामने आ जाएं। We are waiting for Mirzapur season 2। ये मैं मैसेज अपना amazon prime video को भी देना चाहता हूं। तो आपके हिसाब से Mirzapur Season 2 की स्टोरी क्या हो सकती है, कमेंट बॉक्स में हमें अपनी राय जरूर दें। दोस्तों इसके अलावा क्रिस्टोफर नोलान की आने वाली फिल्म टेनेट के स्टोरी प्रिडिक्शन भी मैंने, उसका वीडियो भी मैंने डाला है, वो भी आप देख सकते हैं। इसके अलावा फैमिली मैन सीजन 2 और असुर सीजन 2 के ऊपर भी मैं वीडियो बनाने वाला हूं। सो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा, वीडियो को अपना वर्चुअल अंगूठा यानी कि लाइक भी जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मैं विशाल मिलूंगा अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye.
A good movie to watch.